sidhu moosewala अगर ए के फोर्टी सेवन की गोली से ना मरे तो हैंड ग्रेनेड लेकर जाओ, उससे उड़ा देना, लेकिन इस बार बचना नहीं चाहिए। ये कहना था कनाडा में बैठे gangster गोल्डी बरार का। उनतीस मई को sidhu moosewala के अपने घर से निकलने के बाद ये बात गोल्डी ने अपने शूटर से कही थी। sidhu moosewala हत्याकांड में शामिल तीन शूटर्स को Delhi Police ने गिरफ्तार किया है। इन्हीं शूटर्स ने हत्या की पूरी कहानी पुलिस को सुनाई है। आज तक से जुड़े अरविंद कुमार ओझा के मुताबिक Delhi Police ने sidhu moosewala murder को लेकर सोमवार यानी 20 जून को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसमें बताया गया कि मूसेवाला की हत्या के बाद Delhi Police स्पेशल सेल की एक टीम इस मामले पर काम कर रही थी। छह शूटर्स की पहचान की गई थी। इनमें से तीन को गुजरात के Mundra से गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों को सोमवार को दिल्ली की एक अदालत में पेश किया गया, जहां से तीनों को 4 जुलाई तक पुलिस कस्टडी में भेज दिया गया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार किए गए शूटर्स में से एक का नाम Priyavrat Fauji है। फौजी हरियाणा का gangster है। फौजी हरियाणा के सोनीपत जिले के गढ़ी सिसाना का रहने वाला है। Delhi Police ने आगे बताया कि 26 साल का Priyavrat Fauji मूसेवाला की हत्या में इस्तेमाल की गई कारों से निकलते हुए फतेहाबाद के एक पेट्रोल पंप पर देखा गया था। पेट्रोल पंप का सीसीटीवी फुटेज निकलवाकर इसकी पहचान की गई थी। Delhi Police ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि Priyavrat Fauji शूटर्स के एक मॉड्यूल को लीड कर रहा था। मूसेवाला के murder के समय वे गोल्डी बरार के सीधे संपर्क में था। फौजी इससे पहले भी हत्या के दो मामलों में शामिल रहा है। ये दोनों केस सोनीपत के ही हैं। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार किए गए दूसरे शूटर का नाम Kashish कुलदीप है। 24 साल का कुलदीप हरियाणा के झज्जर जिले के सज्जान पाना गांव का रहने वाला है। इसे भी घटना के पहले फतेहगढ़ के पेट्रोल पंप के सीसीटीवी फुटेज में देखा गया था। ये 2021 में हरियाणा के झज्जर में हुई एक हत्या में भी शामिल है। स्पेशल सेल की गिरफ्त में आए तीसरे शूटर का नाम केशव कुमार है। उनतीस साल का केशव पंजाब के भटिंडा जिले के आवा बस्ती का रहने वाला है। Delhi Police के मुताबिक तीनों शूटर्स ने पूछताछ के दौरान बताया कि कनाडा से गोल्डी बरार ने साफ आदेश दिया था कि अगर ए के फोर्टी सेवन या दूसरे हथियारों से भी मूसेवाला को मारने का प्लान सफल नहीं हो पाया तो हैंड ग्रेनेड से मूसेवाला की गाड़ी ही उड़ा देना, यानी किसी हाल में मूसेवाला बचना नहीं चाहिए। पकड़े गए शूटर्स ने बताया कि इसलिए वे मूसेवाला को मारने के लिए हैंड ग्रेनेड भी साथ लेकर गए थे। इनके मुताबिक हत्याकांड में इस्तेमाल हथियार गोल्डी बरार और लॉरेंस बिश्नोई के कहने पर विदेश से मंगवाए गए थे। Delhi Police के मुताबिक sidhu moosewala को मारने से पहले मूसेवाला को आठ बार मारने की कोशिश की गई थी, लेकिन मूसेवाला इन आठ बार में इसलिए बच गए क्योंकि वे बुलेट प्रूफ गाड़ी में सवार थे और हथियारों से लैस कमांडो उनके साथ रहते थे। तीनों शूटर्स ने बताया कि हत्याकांड वाले दिन केकड़ा और निक्कू ने गोल्डी और सचिन को पहले वीडियो कॉल कर बताया कि मूसेवाला बिना बुलेट प्रूफ कार के घर से निकला है।
गोल्डी ने तुरंत Priyavrat को फोन कर हमला करने को कहा। इसके बाद हमले को अंजाम दिया गया। Delhi Police ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी बताया कि murder में दो मॉड्यूल एक्टिव थे, दोनों गोल्डी बरार के संपर्क में थे। एक मॉड्यूल के चार लोग बोलेरो गाड़ी में सवार थे। ये गाड़ी गिरफ्तार किया गया Kashish कुलदीप चला रहा था। इस मॉड्यूल को Priyavrat लीड कर रहा था। इस गाड़ी में gangster अंकित सिरसा भी बैठा हुआ था। दूसरा मॉड्यूल कोरोला गाड़ी में सवार था। इस कार को केशव चला रहा था। इसमें जगदीप रूपा और मनप्रीत बैठे हुए थे। कोरोला कार ने sidhu moosewala की कार को ओवरटेक किया था, जिसके बाद सबसे पहले मनप्रीत मन्नू ने ए के फोर्टी सेवन से मूसेवाला के ऊपर फायरिंग की थी। शुक्रिया।